Hello everyone, welcome to Balaram photography. दोस्तों, अगर आप wedding, pre wedding, portfolio shoot या फिर इस तरीके के इंडोर या फिर आउटडोर शूट्स के लिए एक lighting setup तैयार करना चाहते हो, वो भी कम से कम खर्चा करके, तो आज का वीडियो है आपके लिए। इस वीडियो में मैं आपको एक lighting setup दिखाऊंगा जो कि एक सिंगल लाइट lighting setup होने वाला है और ये बहुत ही ज़्यादा affordable प्राइस में होने वाला है, जिसको इस्तेमाल करते हुए आप इंडोर या फिर आउटडोर में काफ़ी बढ़िया फोटोग्राफी कर सकते हो एंड एकदम प्रोफेशनल लेवल की फोटोग्राफी आप कर पाएंगे, बिकॉज यहाँ पर जो भी सारे इक्विपमेंट्स हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो होने वाले हैं गोडोक्स जैसे बड़े ब्रांड की तरफ से। तो प्रोफेशनल लेवल की लाइटिंग आपको इस सेटअप से मिलने वाला है और एक रिफ्लेक्टर को इस्तेमाल करते हुए इस सिंगल लाइट lighting setup के साथ आप प्रोफेशनल लेवल की फोटोज कैप्चर कर पाएंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको ये lighting setup तैयार करके दिखाऊंगा, क्या कुछ चीज़ें आपको परचेस करने होंगे, क्या कुछ प्राइसिंग होंगे, सारे कुछ चीज़ें आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ इस लाइट को मैं इंडोर और आउटडोर दोनों जगह पर टेस्ट करके आपको रिजल्ट्स दिखाऊंगा, तो वीडियो को देखते रहिए। ऑल राइट दोस्तों, तो ये है हमारा कंप्लीट lighting setup. अब आपको यहाँ पर एक एक करके दिखाते हैं कि इस सेटअप को तैयार करने के लिए आपको क्या कुछ चीज़ें चाहिए होगा। साथ ही साथ सारे प्रोडक्ट का प्राइसिंग भी आपको डिस्प्ले पर दिख जाएगा एंड यस, सारे प्रोडक्ट्स का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, वहाँ पर से आप प्राइसिंग चेक कर सकते हो या फिर डायरेक्टली परचेस कर सकते हो। तो इस सेटअप को तैयार करने के लिए सबसे पहला चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक Light Stand. मैं यहाँ पर जो Light Stand का इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है डिजिटेक का 9 फीट Light Stand. इस Light Stand को मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ पिछले लगभग डेढ़ साल से भी ज़्यादा टाइम से, अभी भी कोई भी इशू नहीं है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का Light Stand है। तो मैं आपको यही Light Stand रिकमेंड करूंगा। इससे भी सस्ते प्राइसेस में काफ़ी सारे Light Stand आते हैं, बट उनको आप परचेस मत करना, क्वालिटी उतना अच्छा नहीं होगा। और इस lighting setup को आप लगभग एक से डेढ़ साल तक इस्तेमाल करने वाले हो तो Light Stand अच्छे होने चाहिए, अदरवाइज बाद में जाकर आपको उसको चेंज करना पड़ेगा। सो डिजिटेक का 9 फीट Light Stand परचेस करने कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। उसके बाद दूसरा जो प्रोडक्ट हमें चाहिए इस सेटअप के लिए वो है एक एक्सटर्नल फ्लैश लाइट का, और यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं गोडोक्स के T T five twenty mark two flash का। ये एक मैनुअल फ्लैश है एंड गोडोक्स के one of the cheapest flashes में से एक है। एंड इस प्राइस में या फिर इससे भी कम प्राइसेस में आपको काफ़ी सारे मैनुअल फ्लैशेस मिल जाते हैं, जैसे कि डिजिटेक का आता है, ओसाका, सोनिया या फिर और, और भी काफ़ी सारे ब्रांड्स के मैनुअल फ्लैशेस आपको मिलते हैं इससे भी कम प्राइसेस में। लेकिन यहाँ पर हमने गोडोक्स को चूज़ करे because photo and video lighting के फील्ड में गोडोक्स का एक अलग ही नाम है। गोडोक्स बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाते हैं, तो इसीलिए हमने गोडोक्स को चूज़ करे। इसका जो प्राइस है बैटरी के साथ आपको अराउंड 4500 के आसपास मिल जाएगा एंड ये ट्रिगर के साथ आता है तो ऑफ कैमरा आप उसको इस्तेमाल कर पाएंगे। इस फ्लैश लाइट को मैंने कुछ दिन इस्तेमाल कर लिए हैं, सच में काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का फ्लैश लाइट है। इसके ऊपर मैं आप लोगों के लिए डेडिकेटेड वीडियो जल्दी लेकर के आने वाला हूँ। इस फ्लैश लाइट के साथ प्रॉब्लम सिर्फ एक ही है कि ये मैनुअल फ्लैश लाइट है, तो शटर स्पीड का एक रेस्ट्रिक्शन रहता है, तो ये एक इशू है, अदरवाइज काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का लाइट है। इसके ऊपर वीडियो आपको जल्दी हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। उसके बाद तीसरा जो चीज़ आपको चाहिए वो है एक E type bracket एंड इसको इस्तेमाल करते हुए आप अपने फ्लैश लाइट को अपने Light Stand के ऊपर माउंट करने वाले हो। एंड ये हमको चाहिए बिकॉज यहाँ पर हम सॉफ्ट बॉक्स का इस्तेमाल करेंगे, तो ये जो E टाइप ब्रैकेट है ये हमें हेल्प करेगा हमारे जो सॉफ्ट बॉक्स या फिर हमारा जो umbrella है उसको माउंट करने में।
अब लास्ट में जो चीज़ हमें चाहिए वो है एक सॉफ्ट बॉक्स। अब यहाँ पर आप सॉफ्ट बॉक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर व्हाइट फोटोग्राफिक umbrella का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपका बजट टाइट है तो आप व्हाइट फोटोग्राफिक umbrella का इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी आपके लाइट को काफ़ी अच्छी तरीके से डिफ्यूज़ कर देता है। बट अगर आप बजट को थोड़ा बढ़ा सकते हो तो आप यहाँ पर एक सॉफ्ट बॉक्स का इस्तेमाल करिए। यहाँ पर सॉफ्ट बॉक्स भी काफ़ी सारे प्राइसेस के आते हैं। मैं यहाँ पर जो सॉफ्ट बॉक्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है गोडोक्स का 80 सेमी octabox. ये एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का सॉफ्ट बॉक्स है, आपके लाइट को काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट कर देता है। लेकिन इसके साथ कुछ इशू है, जैसे कि आप इसको ज़्यादा टिल्ट नहीं कर सकते हो, साथ ही साथ ये काफ़ी बड़े साइज का है तो कैरी करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा आपको। बट अगर आप इंडोर में एक सेटअप लगाना चाहते हो, आपकी सारी कुछ चीज़ें एक ही जगह पर होगा, तो उसके लिए ये काफ़ी बढ़िया चॉइस है एंड प्राइस भी इसका काफ़ी ज़्यादा कम है। बट अगर आप आउटडोर में ज़्यादा शूट करने वाले हो तो मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूँगा। आप गोडोक्स के इस वाले सॉफ्ट बॉक्स को परचेस कर सकते हो, बहुत ही छोटे साइज का सॉफ्ट बॉक्स है एंड फोल्ड करने के बाद काफ़ी छोटा बन जाता है एंड बहुत सारे लोग इस सॉफ्ट बॉक्स का इस्तेमाल करते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का सॉफ्ट बॉक्स है बट प्राइस थोड़ा सा हाई है, तो आप इसको भी परचेस कर सकते हो। तो अपने बजट के हिसाब से आप कोई सा भी एक सॉफ्ट बॉक्स ले सकते हो या फिर आप एक umbrella भी परचेस कर सकते हो अगर आपका जो बजट है वो थोड़ा सा टाइट है। अब सारे प्रोडक्ट को सेटअप कर लेने के बाद हमारे जो lighting setup है वो कुछ इस तरीके का बन जाता है और ये अभी रेडी है इस्तेमाल करने के लिए। तो इसको लेकर हम आउटडोर में चलते हैं और इसको टेस्ट करके देखते हैं इस lighting setup को इस्तेमाल करते हुए आप किस तरीके के फोटोज़ कैप्चर कर सकते हो। Lighting setup है ये एक काफ़ी बढ़िया lighting setup है, बजट के अंदर है। साथ ही साथ जो भी सारे प्रोडक्ट्स हमने इस्तेमाल करे हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट्स है जिन्हें कि आप लगभग 2 से 3 साल आराम से इस्तेमाल कर पाएंगे। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताओ ये जो lighting setup है ये आपको कैसा लगा। अगर आप इसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हो तो आप क्या मॉडिफिकेशन करना चाहते हो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। बाकी अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और ऐसे वीडियो और देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो पर।